प्रश्न एक सौ छिहत्तर। महाराज जी, क्या सत्संग के माहौल और वहां की गई चर्चा का हमें फायदा होता है?
वह माहौल हमारी बहुत सहायता करता है। सत्संग में पूरी सद्भावना होनी चाहिए। अगर आपस में मतभेद है तो आप भजन सिमरन के लिए माहौल कभी नहीं बना पाएंगे। सत्संग में हमेशा आपसी प्रेम प्यार होना चाहिए। अगर आप हमेशा एक दूसरे की निंदा करते हैं और दूसरों पर रौब जमाते हैं तो आप वह माहौल नहीं बना सकते। ऐसे माहौल में आपका ध्यान भी सतगुरु की ओर नहीं जाएगा। अगर आप किसी सड़क के किनारे बैठकर मेलजोल, प्यार और भक्ति का माहौल बना लेते हैं तो एक शानदार सजे हुए हॉल में बैठने से कहीं ज्यादा अच्छा है, जहां आपस में कोई मेलजोल नहीं है और आप एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं। सत्संग में राजनीति की भी कोई चर्चा नहीं होनी चाहिए। सत्संग में पारिवारिक झगड़े भी चर्चा का विषय नहीं बनने चाहिए। सत्संग पूरी तरह केवल सत्संग ही होना चाहिए। हम सत्संग में सिर्फ कॉफी पीने या बिस्किट वगैरह खाने के लिए नहीं जाते। सत्संग के बारे में यह गलत धारणा है। आप सिर्फ एक कप कॉफी के लिए पचास, साठ या सौ मील का सफर तय नहीं करते। हालांकि कभी इसकी जरूरत भी पड़ती है, लेकिन आपके यहाँ आने का मकसद यह नहीं है। सत्संग के माहौल को कभी भी खराब नहीं होने देना चाहिए। अगर आप खुद को वहां के माहौल के मुताबिक नहीं डाल सकते तो घर बैठकर भी भजन सिमरन कर सकते हैं। वहां जाकर दूसरों के मन में क्यों तनाव पैदा करें और अपने आप को भी सजा दें।
प्रश्न एक सौ सतहत्तर। जब सत्संगी इकट्ठे होते हैं तो क्या उसे भी सत्संग कहा जा सकता है?
वह सत्संग ही है। केवल उपदेश सुनना ही सत्संग नहीं है। जब अच्छी सोच वाले लोग एक दूसरे की मदद करने के लिए, एक दूसरे की प्रेरणा बनने के लिए एक ही वक्त पर इकट्ठे होते हैं तो वही सत्संग है। और कई बार जब वे अपने आप को कमजोर महसूस करते हैं तो उन्हें मजबूत बनने के लिए एक दूसरे का सहारा लेना पड़ता है। वह भी सत्संग है। कुछ भी ऐसा जो हमें भजन सिमरन की ओर प्रेरित करता है, सत्संग ही है।
प्रश्न एक सौ अठहत्तर। महाराज जी, कई बार लोग हमसे इस तरह के सवाल पूछते हैं, मेरी समझ में नहीं आता कि नामदान प्राप्त करने के बाद भी कोई व्यक्ति अपनी संस्था के बजाय दूसरी संस्थाओं की मीटिंगों में क्यों जाता है?
इन बातों की ओर ज्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। मैं नाम देते वक्त अक्सर कहता हूं कि मैं आपको किसी बंधन से बांधना नहीं चाहता। जब आप संतमत के उसूलों पर कायम हैं और भजन सिमरन को पूरा वक्त दे रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि आप किसी वर्ग, सभा, संस्था या सोसाइटी से अपना नाता तोड़ लें। रूहानी अभ्यास करने से सत्संगी आखिरकार खुद ही इन सब से अलग हो जाते हैं। जब उनकी इनमें दिलचस्पी नहीं रहती तो वे इन बातों को अपनी जिंदगी में शामिल नहीं करते।
उस समय आपको उन्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ती और अपने आप उनका मन इनसे हट जाता है। किसी संगठन को छोड़ने या किसी दूसरे सत्संग में शामिल ना होने के लिए उनसे कुछ ना कहना ही बेहतर होगा। ऐसा कहने से कोई फायदा नहीं होगा। जब उन्हें अंतर में नाम की खुमारी, नाम का रस प्राप्त होगा तो इन चीजों में उनका दिल लगेगा ही नहीं। उनको महसूस होगा कि यह माहौल उनके लायक नहीं है। फिर वे खुद ही इन चीजों को छोड़ देंगे और आपके करीब आ जाएंगे। इसके उलट अगर आप उनको जबरदस्ती उधर जाने से रोकेंगे तो उनका मन बार बार उन्हें उसी तरफ ले जाएगा। आप उस सत्संग में क्यों जाते हो, उस ग्रुप में जाने की क्या वजह है वगैरह, ऐसी बातें कहकर किसी के दिल को चोट पहुंचाने का कोई फायदा नहीं है। लेकिन अगर आप अपने सत्संगों में प्यार और भक्ति का माहौल बना लेते हो तो उन्हें इतनी खुशी होगी कि वे कहीं और जाना पसंद ही नहीं करेंगे। इस ढंग से आप खुद ही उन्हें इस माहौल की तरफ खींच लेंगे।
सत्संगी ही ऐसे सवाल पूछते हैं और जवाब देना ज़रूरी हो जाता है, पर समझ में नहीं आता कि उन्हें क्या जवाब दिया जाए।
आप उनसे यही कहें कि हम किसी मजहब या संगठन से बंधे हुए नहीं हैं, हम जहां चाहें जाने के लिए आज़ाद हैं। हमारा संबंध सिर्फ परमात्मा की भक्ति से है, अपने भजन सिमरन से है। हम किसी खास चीज के साथ बंधे हुए नहीं हैं और हमारे कहीं भी जाने पर रोक नहीं है। हम जहां चाहें जा सकते हैं। और जब हम खुद को दूसरी गतिविधियों का हिस्सा नहीं समझते तो अपने आप ही हमारी वहां जाने की इच्छा नहीं होती।
प्रश्न एक सौ उनासी, अगर हम सब समान हैं और हमें एक दूसरे से प्यार करना चाहिए तो हमारे सत्संगों में ऐसा क्यों होता है कि सिर्फ कुछ खास धनी लोगों को तो सारी सुविधाएं मिल जाती है और बाकी लोगों को कोई अहमियत नहीं दी जाती?
मुझे इस समस्या के बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन हमें सभी के लिए प्रेम भाव रखना चाहिए। सत्संग के दरवाजे सबके लिए खुले रहने चाहिए और सत्संगियों तथा जिज्ञासुओं में आपस में प्रेम और सद्भाव होना चाहिए। आपको मालूम है कि हजरत ईसा ने बाइबल में इसके बारे में बहुत स्पष्ट कहा है और यह उनका पहला आदेश है। वे कहते हैं कि परमात्मा से पूरे हृदय, पूरे मन और पूरी आत्मा से प्रेम करो। जब आपको यह एहसास हो जाता है कि परमात्मा अंदर ही है, तो कुदरती तौर पर आप उस कुल मालिक के साथ अपने मन, आत्मा और हृदय से प्रेम करते हैं। हजरत ईसा आगे फरमाते हैं कि जब आप अपने अंदर परमात्मा की पहचान कर लेते हैं तो अपने पड़ोसी से भी उतना ही प्यार करते हैं जितना खुद अपने आप से करते हैं। तभी आप अपने पड़ोसियों से प्रेम कर सकेंगे। इसका यह मतलब है कि पूरी रचना ही आपकी अपनी है और आप परमात्मा को इस रचना के हर भाग में, हर प्राणी में मौजूद पाओगे। तब आपको उस परमात्मा के सिवाय और कुछ भी नजर नहीं आएगा। तब आप रचना से नहीं बल्कि इसके रचयिता और इसके जर्रे जर्रे में विराजमान उस कुल मालिक से प्यार करने लगेंगे। इसलिए जो परमात्मा से प्रेम करते हैं वे सृष्टि से भी प्रेम करते हैं। उन्हें सृष्टि के कण कण में वही रचयिता दिखाई देता है। परमात्मा से प्रेम करना और उसकी सृष्टि से नफरत करना व्यवहारिक तौर पर मुमकिन नहीं है। जो परमात्मा से प्यार करता है वह उसकी सृष्टि से भी प्यार करता है। इसलिए अगर कोई सत्संगियों या जिज्ञासुओं से प्यार नहीं करता तो मेरे ख्याल में उसकी सोच सही नहीं है।
प्रश्न एक सौ अस्सी। महाराज जी, हमारे बहुत से सत्संगों में हमेशा पूरी तरह आपसी मेलजोल का माहौल नहीं होता। हम कई दूसरे संगठनों से तो बेहतर हैं, लेकिन अभी कमियां हैं। मुझे तो मेरी सीमित बुद्धि के कारण ऐसा जान पड़ता है कि इसके मूल में सत्संगियों की आपसी ईर्ष्या कार्य करती है। प्रतिनिधि के रूप में अकेला मैं ही नहीं, बल्कि हम सभी सत्संगी इस मुश्किल से कैसे बचें?
इस सवाल का जवाब देना बहुत मुश्किल है, क्योंकि कभी-कभी मैं भी सत्संगियों में आपसी ईर्ष्या का कारण बन जाता हूँ और मुझे भी काफ़ी मुश्किलें पेश आती हैं। मेरे लिए तो सब एक जैसे हैं, पर कुछ लोग किसी वजह से, जो शायद वे खुद भी नहीं जानते, अपने आप को मेरे ज़्यादा करीब समझने लग जाते हैं और दूसरे अपने को मुझसे दूर मानने लगते हैं। हमें यह समझने की कोशिश करनी चाहिए कि ईर्ष्या होती क्या है। मेरे पास कुछ ऐसा है जिसे दूसरा हासिल नहीं कर सकता, इसलिए उसे ईर्ष्या होने लगती है। जो मेरे पास है वह दूसरा भी पाना चाहता है। यहीं से ईर्ष्या की शुरुआत होती है। जो एक के पास है वह दूसरा भी पाना चाहता है, पर उसको हासिल ना कर पाने के कारण एक को दूसरे से ईर्ष्या होने लगती है। हम दुनियावी पदार्थों के मोह में फंसे हुए हैं और जाने अनजाने दिन ब दिन यह मोह बढ़ता ही जा रहा है। इसी से हमारे अंदर ईर्ष्या पैदा होती है। सभी दुनियावी पदार्थ इकट्ठे करने की, उनका मालिक बनने की दौड़ में लगे हुए हैं। यह दौड़ कौमों और मुल्कों को, सभी लोगों को ईर्ष्यालु बनाती जा रही है, चाहे हमें यह महसूस हो या ना हो।
हर चीज के प्रति हमारा रवैया दिन ब दिन ज्यादा ईर्ष्यालु होता जा रहा है। मेरे पड़ोसी के पास बढ़िया कार है, लेकिन मेरे पास पुरानी ही है, इसलिए मुझे नई कार लेनी चाहिए। मैं भी तो खूब मेहनत करता हूं। इस बात से मुझे ईर्ष्या होने लगती है। जो उसके पास है वह मैं क्यों नहीं हासिल कर सकता। धीरे धीरे एक दूसरे से ईर्ष्या करना स्वभाव बन जाता है, लेकिन संतमत में ईर्ष्या के लिए कोई जगह नहीं है। यहां ईर्ष्या का सवाल ही नहीं उठता। कई बार कोई सत्संगी सोचता है कि सदगुरु किसी खास शिष्य की तरफ कुछ ज्यादा ध्यान दे रहे हैं और दूसरों की तरफ उनका ध्यान नहीं है, तब उसके मन में ईर्ष्या पैदा हो जाती है। लेकिन उसे इस बात की समझ ही नहीं होती है कि उसे कितने ध्यान की जरूरत है और दूसरे सत्संगी को कितने की। बाइबल में एक बड़ा सुंदर दृष्टांत है जिसे मैं कभी नहीं भूल सकता। मैंने बाइबल में पढ़ा है कि एक गडरिये के पास सौ भेड़ें हैं, जिनमें से एक भेड़ रास्ता भटक जाती है। गडरिया निन्यानवे भेड़ों को छोड़कर उस एक भेड़ के पीछे जाता है जो झुंड से भटक गई है। जब वह उस भेड़ के पीछे जाता है तो बाकी निन्यानवे भेड़ें सोचती हैं कि वह उनकी ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। गडरिया उस एक भेड़ को वापस लाकर झुंड में मिला लेता है। अब अगर निन्यानवे भेड़ें ईर्ष्या करने लगें कि उस एक भेड़ पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, तो उनका ख्याल किस हद तक सही होगा। जो भेड़ भटक गई है उसे झुंड में वापस लाना ही है, इसलिए ईर्ष्या का सवाल ही पैदा नहीं होता। गडरिये को सभी भेड़ों से प्यार है, लेकिन अगर कोई भेड़ भटक जाती है तो गडरिये का ध्यान दूसरों की बजाय उसकी तरफ ज्यादा होता है। कक्षा में कुछ विद्यार्थी पढ़ाई की ओर ध्यान नहीं देते और पिछले बेंचों पर बैठना उन्हें अच्छा नहीं लगता। वे कुछ ना कुछ करके अध्यापक का ध्यान अपनी ओर खींचने की कोशिश करते हैं ताकि अध्यापक उन्हें भी अगले बेंचों पर आने को कहे। ऐसा नहीं है कि अध्यापक को काबिल और अच्छे विद्यार्थी पसंद नहीं होते, लेकिन अध्यापक को पिछले बेंचों पर बैठे विद्यार्थियों की तरफ ज्यादा ध्यान देना जरूरी लगता है। इस पर अगर दूसरे विद्यार्थी ईर्ष्या करने लगें और यह पूछना शुरू कर दें कि उन विद्यार्थियों को अगली कतार में क्यों बिठाया गया है और उन पर दूसरे विद्यार्थियों से ज्यादा ध्यान क्यों दिया जा रहा है, तो जरूर उनके सोचने के ढंग में कुछ खराबी है। अगर हम इन छोटे मोटे मतभेदों और इन छोटी मोटी ईर्ष्याओं से ऊपर नहीं उठ सकते तो इसका मतलब है कि हमने अभी संतमत के असली उपदेश को समझा ही नहीं है। देखिए, दुनियावी प्यार और परमात्मा से प्यार, इन दोनों में बहुत अंतर है। दुनियावी प्रेम में दूसरों के प्रति ईर्ष्या की भावना आ जाती है। हम कुछ चीजों पर अधिकार जमा लेते हैं और डरते हैं कि कोई दूसरा उन्हें हमसे छीन ना ले, इसलिए हमें ईर्ष्या होने लगती है।
इसका मतलब यह है कि हमारा अपने प्रियतम के अलावा दूसरों की ओर भी ध्यान है, पर संतमत में केवल एक ही प्रियतम होता है। आपको यह एहसास ही नहीं रहता कि दुनिया में कोई और भी है। ईर्ष्या तभी होती है जब हमें अपने प्रियतम के अलावा किसी दूसरे की मौजूदगी का ख्याल रहता है। लेकिन जब आपको सदगुरु से सच्चा प्यार होता है, सदगुरु के उपदेश से प्यार होता है, आपको मालिक से प्यार होता है, तो आपकी अवस्था इतनी ऊंची हो जाती है कि आपको दुनिया का ख्याल तक नहीं रहता। आपको किसी दूसरे की मौजूदगी का होश ही नहीं रहता। आपको हर तरफ मालिक ही मालिक दिखाई देता है। तब आप ईर्ष्या से छुटकारा पा लेते हैं। जब हम किसी चीज पर अपना हक जमाने की कोशिश करते हैं तो हम चाहते हैं कि वह सिर्फ हमारे ही पास हो, किसी दूसरे के पास नहीं। जहां तक दुनिया की बात है, हो सकता है कि एक व्यक्ति पर ज्यादा ध्यान दिया जाए और दूसरे पर कम, लेकिन जहां तक सदगुरु का संबंध है, वे सब शिष्यों से एक सा प्यार करते हैं। भले ही आप यह सोचें कि कुछ को उन्होंने ज्यादा प्यार दिया है, परंतु सदगुरु जानते हैं कि ऐसा नहीं है। मैंने आपको बताया है कि अध्यापक को कुछ विद्यार्थियों की तरफ ज्यादा ध्यान देना पड़ता है, इसलिए वक्त के मुताबिक हर सत्संगी पर उतना ध्यान दिया जाता है जितनी उसे जरूरत होती है। प्यार की जरूरत सबको है, पर कुछ को शायद ज्यादा प्यार की जरूरत है ताकि उन्हें एहसास हो कि प्यार होता क्या है। लेकिन सदगुरु बहुत दयालु हैं और वे हर सत्संगी से एक सा प्यार करते हैं, सबको समान रूप से चाहते हैं। पिछले संस्कारों या संबंधों के कारण कुछ लोग सदगुरु के आसपास रहते हैं, उनके ज्यादा करीब आ जाते हैं, पर इसका यह मतलब नहीं कि सदगुरु पिछले बेंचों पर बैठने वालों के बजाय उनसे ज्यादा प्यार करते हैं, या फिर जो चुप रहते हैं, जो उनसे कभी बातचीत नहीं करते या उन्हें पत्र नहीं लिखते, उनसे सदगुरु को प्यार नहीं। उनका ऐसा सोचना गलत है। शायद करीब रहने वालों के बजाय सदगुरु का उन लोगों से ज्यादा प्यार होता है, उनकी ओर सदगुरु का ज्यादा ध्यान होता है। इसलिए संत मत में ईर्ष्या के लिए कोई जगह नहीं है। ईर्ष्या करने का सवाल ही नहीं उठता। हमें इन मामूली मतभेदों से ऊपर उठने की कोशिश करनी चाहिए। हम जितने परमात्मा के करीब होते हैं उतने ही एक दूसरे के करीब होते हैं। जितने हम परमात्मा से दूर होते हैं उतने ही एक दूसरे से दूर होते जाते हैं। अगर हमारे दिल में परमात्मा के लिए सच्ची भक्ति, उससे मिलाप की सच्ची तड़प होगी, तो हम एक दूसरे के भी ज्यादा करीब होंगे। हम एक दूसरे से भी प्यार करेंगे। हम अच्छे पड़ोसी और अच्छे दोस्त होंगे। हमारा आपसी मेलजोल और प्यार बढ़ेगा। अगर हमारे मन में मालिक की सच्ची भक्ति नहीं होगी तो हम उसके करीब भी नहीं होंगे और हमारे आपस में भी बहुत मतभेद होंगे। इसलिए परमात्मा के लिए हमारा प्यार हमारे आपसी प्यार को भी बढ़ाता है। अपने पड़ोसी से प्यार करने का यही मतलब है। हजरत ईसा ने भी कुछ ऐसा ही कहा है कि जो मुझसे प्यार करते हैं वे एक दूसरे से भी प्यार करते हैं।
दरअसल जब कोई सदगुरु से प्रेम करता है तो मन में दूसरों के लिए अपने आप ही प्यार पैदा हो जाता है। ऐसे प्रेमियों को अपने आप यह महसूस होता है कि वे एक दूसरे के नजदीक हैं। उनका आपस में ऐसा तालमेल है जो दूसरों में कम ही देखने को मिलता है। कोई ऐसी बात है जो उनको एक दूसरे के करीब ले आती है। एक खास बंधन से बंधे वे अनजाने ही एक दूसरे के करीब आते जाते हैं। जब संस्थाएं बनती हैं, उन्हें चलाने के लिए सेक्रेटरी, प्रेसिडेंट आदि के ओहदे बनाए जाते हैं। यहीं से ईर्ष्या की शुरुआत हो जाती है। जब हम इन ओहदों के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं तो कभी-कभी ईर्ष्या के शिकार हो जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि इन सब ओहदों का मकसद सिर्फ औरों की सेवा करना है। सेवा का मतलब है वह कार्य जो सदगुरु की खुशी हासिल करने के लिए किया जाए, जिससे लोगों का और संस्था का फायदा हो। सेवा का मतलब औरों पर रोब जमाना नहीं होता। अन्य संस्थाओं के ओहदों और सत्संग घर के प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी आदि होने में बहुत फर्क है। सत्संग घरों में ये ओहदे मन में से हौमे को निकालने के लिए हैं, पर हम यहाँ भी इन सब चीज़ों को उसी तराजू में तोलने लगते हैं जैसे हम इन्हें दुनियावी मामलों में तोलने के आदी हो चुके होते हैं। इसलिए किसी भी सत्संग घर में ईर्ष्या कतई नहीं होनी चाहिए। किसी के लिए नफरत नहीं होनी चाहिए। जब हम किसी से नफरत करते हैं तो असल में अपने आप से नफरत करते हैं। इसका सीधा सा मतलब यह है कि हम उस अवस्था तक नहीं उठ पाए जहां हम सबको एक जैसा समझें। हमारे दिल में ईर्ष्या बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। हम में आपसी तालमेल होना चाहिए और जितना आपसी तालमेल बढ़ता जाता है उतने ही हम एक दूसरे के और परमात्मा के करीब आते हैं। आपने बाइबल में कई बार पढ़ा है कि अगर आपके मन में किसी के लिए कोई बुरी भावना है, नाराजगी है, कोई शिकायत है, तो पहले जाकर उससे माफी मांगें, वरना आपकी प्रार्थना मंजूर नहीं होगी। अगर आप हर किसी को माफ नहीं करेंगे तो परमात्मा भी आपको माफ नहीं करेगा। इसका मतलब है कि हमें खुले दिल से, साफ दिल से, झुककर पूरी दीनता और नम्रता से प्रार्थना करनी है। हमारे लिए परमात्मा के सिवा और कुछ अहम नहीं होना चाहिए। हजरत ईसा के कहने का भाव यह है कि अगर हमारा हृदय ईर्ष्या, द्वेष और नफरत से भरा है तो वह हृदय निर्मल नहीं है, और जब तक हृदय निर्मल ना हो हमारी प्रार्थना कभी भी मंजूर नहीं हो सकती। इसलिए हृदय को निर्मल करने के लिए हमें दूसरों के प्रति बुरी भावनाओं और ईर्ष्या को मन में से निकाल देना चाहिए। जब हृदय निर्मल हो जाता है तो हमारी प्रार्थना भी मंजूर हो जाती है।
अगर हम किसी को माफ नहीं कर सकते तो हम यह उम्मीद कैसे कर सकते हैं कि परमात्मा भी हमें माफ करेगा? पहले अपनी मिसाल पेश करके दूसरों को माफ करके हमें मालिक की माफ़ी के लायक बनना चाहिए, तभी हम मालिक से अपने पापों की माफ़ी के लिए प्रार्थना कर सकते हैं। इसलिए संत महात्मा यही समझाने की कोशिश करते हैं कि हमारे अंदर किसी के लिए भी किसी तरह की बुरी भावना नहीं होनी चाहिए, लेकिन हम इंसान हैं और हमारे अंदर अधिकार जमाने की भावना रहती है, इसलिए हम ईर्ष्या के शिकार हो जाते हैं। मुझे सत्संगियों की तरफ से अगर कोई समस्या आती है तो वह सिर्फ यही होती है कि वे कई बार एक दूसरे से ईर्ष्या करने लगते हैं। मुझे खुद कई बार ऐसे हालात का सामना करना पड़ा है। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में जब मैं किसी के घर जाता हूं तो सब लोग मुझसे प्यार करते हैं और मैं भी सबसे प्यार करता हूं। अगर मैं एक गिलास पानी के लिए कह दूं तो छह सात लोग पानी लेने के लिए दौड़ पड़ते हैं और सभी पानी का एक एक गिलास ले आते हैं। मुझे समझ में नहीं आता कि मैं किससे गिलास लूं, क्योंकि अगर एक से गिलास लूं तो बाकी सब ईर्ष्या करेंगे। इसलिए मैं यह कहकर टाल देता हूं कि मुझे कोई खास प्यास महसूस नहीं हो रही है। ये बातें बहुत छोटी छोटी हैं, पर इनका असर बहुत होता है। मुझे अपने यहाँ के लोगों का पता है। शुरू शुरू में इन बातों की ओर मैं कोई खास ध्यान नहीं देता था, पर अब मुझे इनका काफ़ी अनुभव हो गया है। कोई मेरे लिए चाय बनाता है तो कोई दूसरा उससे चाय लेकर मेरे सामने रख देता है और दोनों में झगड़ा हो जाता है। उन्होंने मुझसे कहा था, उनका मतलब मेरे से था, मगर चाय उन्हें तुम दे आए। बस ऐसी बातों से बेवजह झगड़ा शुरू हो जाता है, जबकि हमें तो खुशी मिलनी चाहिए। अगर और ज्यादा लोग इस रास्ते पर आते हैं तो क्या हमें खुशी नहीं होगी? हमें जरूर खुशी होती है। हमें इस बात से खुश होना चाहिए कि और लोगों के भी हमारे जैसे ही विचार हैं, उनके भी वही असूल हैं जो हमारे हैं, और वे भी हमारे सद्गुरु से और परमात्मा से प्यार करते हैं। बल्कि इससे तो हमें खुशी होनी चाहिए। मुश्किल यह है कि हम चाहते हैं कि गुरु सिर्फ हमारा हो, किसी और का नहीं। प्यार की यह धारणा गलत है। हमारे अंदर सबके लिए क्षमा की भावना होनी चाहिए। हमें लोगों से हमदर्दी होनी चाहिए, नफरत नहीं होनी चाहिए। नफरत करना ठीक नहीं है। हमारे अंदर किसी के लिए कोई बुरी भावना या मन मुटाव नहीं होना चाहिए और ना ही मन में इस तरह के विचार आने चाहिए, उस पर मेहर हो गई है, मुझ पर नहीं हुई। उसे मिलने का वक्त मिल गया है, मुझे इतना वक्त नहीं मिला। उसे हिंदुस्तान जाने की इजाज़त मिल गई है, मुझे नहीं मिली।
ये सब बहुत छोटी बातें हैं। कई बार ऐसी बातें मेरी समझ में ही नहीं आती। परमात्मा की सच्ची भक्ति करने के लिए हमें इन छोटी छोटी बातों से ऊपर उठना होगा। प्यार के मार्ग में ईर्ष्या के लिए कोई स्थान नहीं है। हर किसी के अंदर प्यार भरा है, हर कोई प्यार चाहता है। अगर कहीं ईर्ष्या है तो मैं लोगों को यही कह सकता हूं कि इसे त्याग दें, ऐसे भेदों से छुटकारा पाएं। अगर वे ऐसा नहीं करते तो कभी कभी मुझे ऐसा लगने लगता है कि मैं ऐसी बातों से ऊपर उठने में उनकी सहायता करने का अपना फर्ज नहीं निभा पा रहा हूं। इस तरह मैं इसे अपनी नाकामयाबी मानता हूं, ना कि उनकी। सत्संगियों में किसी तरह की कोई ईर्ष्या नहीं होनी चाहिए। हमें सबके साथ खुले मन से बर्ताव करना चाहिए। हर सत्संगी सदगुरु के लिए, मालिक के लिए, संत मत के लिए कुछ ना कुछ करना चाहता है और हमें खुले दिल से हर किसी को मौका देना चाहिए। यह किसी एक की जागीर नहीं है। सबके दिल में भावनाएं होती हैं। हर कोई सेवा करना चाहता है और हर एक को इसका मौका दिया जाना चाहिए। यह कुदरती बात है कि सभी के हालात इस सब के लिए इजाजत नहीं देते। इसलिए अगर कोई सत्संगी सेवा नहीं कर सकता तो ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। उसे सोचना चाहिए कि यह भी मालिक की मौज ही है। जो सेवा कर रहे हैं उनके लिए उसके दिल में प्रेम भाव होना चाहिए, उनकी प्रशंसा करनी चाहिए। वे सेवा कर रहे हैं इसलिए उनके प्रति ईर्ष्या का भाव नहीं, प्रेम का भाव होना चाहिए। हमें भी सेवा करने की कोशिश करनी चाहिए, ईर्ष्या करके नहीं, बल्कि सेवा करने वालों की सहायता करके, उनके सहयोगी बनकर।
प्रश्न एक सौ इक्यासी। महाराज जी, क्या आप हमें आपसी तालमेल के विषय में कुछ बताएंगे?
मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि हर कोई परमात्मा से प्यार करता है। कम से कम हर कोई परमात्मा से प्यार करना चाहता है। क्या हमें इस बात पर एक दूसरे से ईर्ष्या करनी चाहिए कि कोई मालिक को मुझसे ज्यादा प्यार करता है या वह मालिक को मुझसे ज्यादा प्यार क्यों करता है, मुझसे ज्यादा प्रार्थना क्यों करता है, भजन सिमरन को मुझसे ज्यादा वक्त क्यों देता है? हमें इन बातों को लेकर ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए, बल्कि हमें खुशी होनी चाहिए। अगर कोई भजन सिमरन को ज्यादा वक्त देता है, उसे मालिक से बहुत प्यार है, हर एक में उसे मालिक दिखाई देता है, तो हमें उसके लिए खुश होना चाहिए। समस्या तब होती है जब हम सदगुरु को परमात्मा का रूप नहीं समझते, जब हम उन्हें साधारण मनुष्य समझते हैं।
ऐसे में हमारे मन में ईर्ष्या जन्म लेती है। अगर हम सदगुरु को परमात्मा समझते हैं तो हमें इस बात से खुशी होनी चाहिए कि किसी को हमसे भी ज्यादा मालिक से प्यार है। तब उसका प्यार हमारे प्यार को और भी मजबूत बना सकता है। हमारे सामने यह समस्या तभी आती है जब इंसान होने के नाते हम सदगुरु को भी इंसान समझने लगते हैं। इसी कारण हम एक दूसरे से ईर्ष्या करने लगते हैं। अगर हम उन्हें परमपिता परमात्मा के रूप में ही देखें तो किसी तरह की ईर्ष्या का सवाल ही नहीं उठता। एक कक्षा में बहुत से विद्यार्थी होते हैं। उनमें से कुछ विद्यार्थियों की ओर विशेष रूप से ध्यान देने की जरूरत होती है। दूसरे विद्यार्थी इतने होशियार और बुद्धिमान होते हैं कि वे अध्यापक की हर बात को एकदम समझ जाते हैं और अध्यापक शायद उनकी ओर देखता तक नहीं। वे कक्षा में हमेशा प्रथम आते हैं, सबसे आगे रहते हैं। लेकिन अध्यापक जिन पर विशेष रूप से ध्यान दे रहा है वे असफल भी हो सकते हैं। अध्यापक तो हर एक को पढ़ा रहा है। इस तरह हर एक की अपनी अपनी जगह है। कुछ की तरफ ज्यादा ध्यान देने की जरूरत होती है, कुछ को कम। कुछ लोगों को अलग तरह की सेवा दी जाती है और कई लोग किसी अलग वजह से सदगुरु के करीब होते हैं। उन्हें कभी-कभी ज्यादा डांट फटकार भी पड़ती है। जो सदगुरु के ज्यादा करीब होते हैं उन्हें कभी-कभी बहुत ज्यादा डांट फटकार पड़ती है, बजाय उनके जिन्हें ज्यादा करीब रहने का सौभाग्य नहीं मिला। इस तरह हम तस्वीर का सिर्फ एक पहलू देखते हैं, पूरी तस्वीर नहीं।
प्रश्न एक सौ बयासी। महाराज जी, कई बार सत्संग में कोई नया सत्संगी किसी सवाल का ऐसा जवाब देता है जो कुछ पुराने सत्संगियों की जानकारी के मुताबिक गलत होता है। ऐसे में क्या हमें चुप रहना चाहिए या पुराने सत्संगी को सही जवाब देना चाहिए?
हम दूसरों के साथ वही सब बांट सकते हैं जो हमारे अपने पास है। अगर हमें जवाब मालूम हो तो हमें उनकी सहायता करनी चाहिए। अगर सही जवाब मालूम ना हो तो हम किताबों का सहारा ले सकते हैं। अगर किताबों में जवाब ना मिले तो बड़े शौक से मुझे लिखें। हमें एक दूसरे की सहायता करनी है, पर हम वही बता सकते हैं जो हम जानते हैं, वही दे सकते हैं जो हमारे पास है।
लेकिन अगर हमें किताबों द्वारा सही जवाब की जानकारी पहले से ही है तो क्या फिर भी हमें चुप रहना चाहिए?
नहीं, आप उन किताबों का हवाला देकर बड़े प्यार और नरमी से सही जवाब बता सकते हैं। अगर किसी को दुविधा है या कोई शक है तो वह लिखकर पूछ सकता है। जैसा कि मैंने आप लोगों को डेट्रॉइट में हुई मीटिंग में बताया था कि सत्संगियों में आपसी प्यार होना चाहिए। माहौल ऐसा होना चाहिए जिसमें एक दूसरे की सहायता की जाए।
ऐसा माहौल ना बने जहां नए सत्संगियों पर हुक्म चलाया जाए या खुद को दूसरों से बड़ा समझा जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बल्कि हम में बहुत प्यार और सहायता करने की भावना होनी चाहिए और हमें उन्हें आंतरिक प्रकाश, ज्ञान और संतमत के बारे में समझाना चाहिए। दरअसल हमें अपने चारों ओर प्यार और शांति का माहौल बनाना है जिसमें रहकर हम भजन सिमरन कर सकें। अगर ऐसा नहीं है तो सत्संगों का कोई फायदा नहीं है। हम सत्संग में अपने मतभेद दिखाने नहीं आते, हम वहां अपना बड़प्पन जताने नहीं जाते। इन ग्रुप मीटिंगों में खाने पीने और पार्टियों का प्रोग्राम नहीं होना चाहिए। इन ग्रुप मीटिंगों को लेकर ऐसी सोच रखना सही नहीं है। सत्संग का मकसद भजन सिमरन के लिए अच्छा माहौल बनाना है, प्यार भरा ऐसा माहौल जिसमें रहकर हम भजन सिमरन कर सकें। यह माहौल हमारे लिए एक ऐसा मजबूत किला बन जाना चाहिए जिससे हमें इस संसार में जीवन बिताने में मदद मिल सके। सत्संगों और ग्रुप मीटिंगों का यही मकसद है कि लोगों की शंकाएं दूर हों, उनको संत मार्ग की भली भांति समझ आ जाए और उनमें भक्ति, प्यार और विश्वास पैदा हो सके। सत्संग में अगर बहस हो, झगड़े हों, मतभेद पैदा हो तो मेरे ख्याल से ऐसे सत्संग का कोई फायदा नहीं। हर सत्संग के बाद ऐसा महसूस होना चाहिए कि सदगुरु के लिए प्यार और गहरा हुआ है, हमारे अंदर भजन सिमरन के लिए लगन बढ़ गई है और हम भजन सिमरन को ज्यादा वक्त देना चाहते हैं। सत्संग में शामिल होकर हमें अपने अंदर ज्यादा शांति महसूस होनी चाहिए। पुराने सत्संगियों के भी कुछ फर्ज हैं। उन्हें चाहिए कि वे नए सत्संगियों का खुशी से स्वागत करें, उन्हें ऐसा महसूस कराएं कि सब उनके आने से खुश हैं। उन्हें महसूस हो कि मीटिंग में सब एक समान हैं। हमारा फर्ज है कि हम अपने नजरिए से और एक अच्छी मिसाल बनकर दूसरों के लिए मददगार साबित हों। इन मीटिंगों का मकसद तभी पूरा हो सकता है जब इनमें सद्भावना हो, शांति हो, सेवा, प्रेम और भाईचारे का शांत माहौल हो।
प्रश्न एक सौ तिरासी। महाराज जी, सत्संग की मीटिंग के बारे में जो चर्चा चल रही है उसी सिलसिले में मैं जानना चाहूँगा कि क्या हम लोग कभी-कभी अपने सत्संगी साथियों को मीटिंग के लिए घर पर बुला सकते हैं?
मैं इसके लिए कोई खास नियम नहीं बना सकता कि आप सत्संग कहाँ करें या किस तरह मीटिंग करें। अगर आप लोगों में आपसी प्यार हो, तालमेल हो, तो चाहे सड़क के किनारे बैठकर ही आप मीटिंग कर लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। असली अहमियत तो प्यार की, विश्वास की, भक्ति की है, जगह की अहमियत नहीं है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मीटिंग आपके घर में, किसी हॉल में या किसी और जगह पर होती है।
जब ऐसे सवाल उठते हैं तो इसका मतलब है कि हमारी आपस में एकता बिल्कुल नहीं है। सही भावना के साथ और मीटिंग के असली मकसद को सामने रखते हुए आप जहां चाहें मीटिंग कर सकते हैं। इस तरह मीटिंगों से प्रेम और भक्ति का आनंद मिलता है और ऐसी ही मीटिंग फायदेमंद भी होती है, चाहे वे सड़क के किनारे ही क्यों ना की जाएं। दरअसल जगह से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारा असली मकसद तो प्यार और भक्ति का माहौल बनाना है। जब दूसरे लोग देखेंगे कि हम संतमत के उपदेश पर अमल करके आपस में प्यार और मेल मिलाप की भावना रखते हुए आनंदपूर्ण जीवन जी रहे हैं, तो वे भी इस मार्ग की ओर आकर्षित होंगे। यही संतमत का सबसे अच्छा प्रचार है।
प्रश्न एक सौ चौरासी। जब हमें सत्संगियों की संगति मिलती है तो हम बहुत अच्छा महसूस करते हैं, ऐसा क्यों?
सवाल यह नहीं है कि हमें कैसा महसूस होना चाहिए, यह असर अपने आप हो जाता है। आप किसी खुश मिजाज इंसान के पास जाएं तो वह आपको दो मिनट में ही खुश कर देगा। किसी दुखी इंसान के पास जाएं तो आप पल भर में दुखी हो जाएंगे। हम दूसरों को वही देते हैं जो हमारे पास होता है। जिसने अपने अंतर में शांति प्राप्त कर ली है वह दूसरों में भी शांति ही बांटेगा। हम अपने आप ही दूसरों से प्रभावित हो जाते हैं। जब हम उन लोगों की संगति में रहते हैं जो लगन से भजन सिमरन करते हैं, तो भजन सिमरन में हमारा विश्वास पक्का हो जाता है, हमारी आस्था भी बढ़ती है। हम एक दूसरे की सहायता करते हैं क्योंकि हमारा लक्ष्य एक ही है। संगति का असर हम पर हमेशा होता है।
प्रश्न एक सौ पचासी, क्या आप भजन सिमरन का माहौल बनाने के बारे में कुछ बताएंगे?
जो मीटिंग हम करते हैं, जिस अच्छी संगति में हम रहते हैं, जो किताबें हम पढ़ते हैं, ये सब भजन सिमरन का माहौल बनाने में हमारी सहायता करते हैं, क्योंकि हम हमेशा अपने माहौल से प्रभावित होते हैं। अगर आप किसी खुशमिजाज इंसान के पास जाते हैं, वह आपको भी खुश कर देता है। अगर आप किसी दुखी इंसान के पास जाते हैं तो वह आपको दुखी कर देता है। इस तरह अगर आप परमात्मा के लिए प्यार, भक्ति और भजन सिमरन के माहौल में रहते हैं तो कुदरती तौर पर आप उससे प्रभावित होते हैं और उसी ढंग से सोचना शुरू कर देते हैं। ऐसा माहौल हमेशा हमारी सहायता करता है। इसीलिए लोग उस माहौल की खातिर गिरजाघरों, मस्जिदों और मंदिरों में जाते हैं ताकि वे परमपिता परमात्मा को याद कर सकें। वरना घर पर भी वही किताबें होती हैं और घर भी उन्हीं ईंटों और गारे से बने हैं। हम इन जगहों पर सिर्फ उस माहौल के लिए जाते हैं जो हमें परमपिता परमात्मा की याद दिलाता है। इसलिए माहौल की बड़ी अहमियत है। इसीलिए हम नियमित रूप से सत्संग करते हैं और बहुत सी किताबें भी पढ़ते हैं।
प्रश्न एक सौ छियासी।
हम अपनी संगत में कभी कभी अपना पूरा दिन सदगुरु के प्यार की चर्चा करने में बिताते हैं। सुबह के समय एक औपचारिक सत्संग होता है जिसमें कोई सत्संगकर्ता संत मत के उपदेश का सार बताता है, फिर कोई दूसरा किसी और विषय पर सत्संग करता है। क्या ऐसा करना सही है?
यह तो इस बात पर निर्भर करता है कि वह ग्रुप सत्संग कैसे चलाना चाहता है। बड़े महाराज जी यानी महाराज सावन सिंह जी कहा करते थे कि अगर आपको सत्संग से कोई फायदा नहीं भी होता तो भी कम से कम उस समय आप बुरी संगति से तो बचे रहते हैं। यह फायदा तो हमेशा होता है। अगर आप सत्संग में नहीं जाते तो आप किसी और सामाजिक सभा में चले जाते हैं, तो मालिक ही जाने वहां जाकर आप पर क्या असर होगा। बड़े महाराज जी हमें एक मिसाल दिया करते थे कि अगर एक पत्थर पानी में घुलता नहीं तो कम से कम वह सूरज की तपिश से तो बचा रहता है। अगर सत्संग में आने वाले लोग भजन सिमरन नहीं भी करते तो कम से कम वे खुद को काफी हद तक बुरी आदतों से तो बचा ही रहे हैं। भले ही वे पत्थर की तरह पानी में नहीं घुलते, पर कम से कम वे अपने आप को सूरज की तपिश से तो बचा ही लेते हैं, यानी खुद को दूसरे लोगों के बुरे प्रभाव से बचा लेते हैं। इसी तरह यह फायदा तो हमेशा ही होता है। अगर कोई सत्संग से फायदा उठा सकता है तो इससे अच्छी और कोई बात नहीं है। अगर कोई वहां से प्रेरित होकर भक्ति में सराबोर होकर आता है, उसे खुशी मिलती है, उसे भजन सिमरन में आनंद आता है और सत्संग में आकर उसे और भी ज्यादा प्रेरणा मिलती है। यह भी अच्छी बात है।
प्रश्न एक सौ सतासी, जब सत्संगी सत्संग के लिए इकट्ठे होते हैं तो क्या हर सत्संगी के अंतर में विराजमान रहने वाले सदगुरु वहां किसी अलग रूप में मौजूद होते हैं?
हमारा मकसद एक पवित्र माहौल बनाना है। हमें वहां सत्संग का माहौल बनाना चाहिए ताकि जब हम घर वापस जाएं तो उस माहौल द्वारा अपना रूहानी खजाना बढ़ा सकें। सदगुरु हम सबके अंदर हैं, लेकिन हमें हमेशा एक दूसरे की संगति से प्रेरणा और सहायता मिलती है। अगर आप मालिक के किसी भक्त से मिलते हैं और उसकी संगति में रहते हैं तो आप भी मालिक के प्रेम और भक्ति से भर जाते हैं। वह आपके विश्वास को बढ़ाता है और आपके प्रेम और भक्ति को बल देता है। ऐसा होना कुदरती है।
प्रश्न एक सौ अठासी, मैं नए ग्रुप बनाने की संभावनाओं के बारे में पूछना चाहता हूँ। क्या हम अपने जैसे विचार रखने वाले लोगों से संपर्क करके उन्हें अपने साथ जोड़ सकते हैं ताकि नए ग्रुप बनाए जा सकें और संतमत का अधिक प्रचार हो सके?
यहाँ पर हम लोगों की संख्या इतनी कम है कि अगर पैसा खर्च करके केंद्र तैयार किए जाएं और फिर वहां इकट्ठे हों तो सत्संगियों पर बेकार में बोझ पड़ेगा। फिर संगठन के बारे में आपस में मतभेद हो सकता है। मैं नहीं चाहता कि सत्संगी ऐसे संगठनों और उनके प्रबंध आदि की बातों में उलझकर नामदान के असली मकसद को भुला दे। सत्संगियों की संख्या बढ़ जाने पर शायद यह सब जरूरी हो और ऐसा वक्त आ भी सकता है, पर इस वक्त यानी उन्नीस सौ चौंसठ इसकी कोई खास जरूरत महसूस नहीं होती। अमेरिका में करीब करीब हर बड़े शहर में बहुत कम सत्संगी हैं, इसलिए हम अलग अलग शहरों में घरों में अपनी मीटिंग कर सकते हैं, जैसा कि अभी आप कर रहे हैं। सेवा क्या है?
प्रश्न एक सौ उनानवे। महाराज जी, आज सत्संग में आपने सेवा के बारे में बहुत कुछ बताया। कृपया जो कुछ आपने कहा उसके बारे में हमें बताएंगे? कृपया इसके बारे में भी कुछ बताएं कि हम सेवा अच्छी तरह से कैसे कर सकते हैं जिससे रूहानी तरक्की में हमें फ़ायदा हो।
संतमत की पुस्तकों में सेवा का वर्णन बहुत स्पष्ट रूप से किया गया है। सच्ची सेवा भजन सिमरन है, यानी अपनी चेतना को समेटकर वापस आंखों के केंद्र पर लाकर उसे अंतर में दिव्य प्रकाश या मधुर धुन से जोड़ना, अंतर में शब्द धुन से जोड़ना। बाकी सभी सेवाएं उस लक्ष्य को हासिल करने का जरिया हैं। तन की सेवा में हम अपने तन से लोगों की सेवा करते हैं ताकि हम अपने अंतर से हौमे की भावना को दूर कर सकें और अपने अंदर विनम्रता ला सकें। दूसरी सेवा धन की सेवा है। जैसा कि हजरत ईसा ने कहा है कि जब तक हम अपने आप को दुनियावी पदार्थों से विरक्त नहीं करते, हमारा परमपिता परमात्मा के पास वापस जाना बहुत मुश्किल है। इसलिए जब हम अपना धन संगत की सेवा में लगाते हैं, लोगों की भलाई के लिए देते हैं, तो हमारे अंदर से धन का मोह दूर हो जाता है। तीसरी सेवा मन की सेवा होती है। संतमत के मुताबिक जिंदगी जीना और भजन सिमरन के लिए नींव तैयार करना मन के द्वारा सेवा करना है। सिमरन और ध्यान की सहायता से हम अपनी चेतना को समेटकर आंखों के पीछे तीसरे तिल पर टिकाते हैं। यह मन की सेवा है। ये तीनों सेवाएं उस एक लक्ष्य को हासिल करने के लिए यानी अंतर में उस दिव्य धुन के साथ एक होने का जरिया है। असली सेवा का यही मकसद है और यही अपने आप में सच्ची सेवा है। इसलिए स्वामी जी इस बात पर जोर दे रहे थे कि आपको वही सेवा करनी चाहिए जो सदगुरु को भाए, और इसी सेवा से सदगुरु प्रसन्न होते हैं।
दूसरी सेवाएं उस लक्ष्य को पाने का साधन है। इस तरह हर प्रकार की सेवा से सद्गुरु प्रसन्न होते हैं और ये सभी सेवाएं आपको असली सेवा की ओर ले जाती हैं। असली सेवा आपको परमपिता परमात्मा के पास वापस ले जाने में सहायता करेगी। सेवा का मकसद अपने अंदर प्रेम और विनम्रता पैदा करना है। कोई ओहदा हासिल करना, खुद को दूसरों से बड़ा समझना या दूसरों पर रोब डालना सेवा नहीं है। सेवा का मकसद तो उस व्यक्ति को खुश करना होता है जिसकी हम सेवा कर रहे हैं, ना कि यह दिखावा करना कि आप उससे बेहतर हैं। उस पर रोब जमाना या अपनी हुकूमत चलाना सेवा नहीं है। सेवा दूसरों को खुश करने के लिए की जाती है। आपकी सेवा का फायदा तभी है जब आप उसकी खुशी हासिल कर लेते हैं जिसकी आप सेवा कर रहे हैं। अगर उसे दुख होता है, वह अपने आप को अपमानित महसूस करता है कि आप उस पर अपना रोब जमाने की, उसकी कमजोरियों को उजागर करने की या खुद को उससे बेहतर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, तो यकीनन वह खुश नहीं है। और हां, जब तक वह खुश नहीं होता, सेवा का मकसद पूरा नहीं होता। इस तरह हमें सेवा दूसरे की खुशी हासिल करने के लिए करनी है। अगर वे हमारी सेवा से खुश हैं तभी हमारी सेवा सफल है।
प्रश्न एक सौ नब्बे, क्या आप सेवा की अहमियत के बारे में कुछ बताएंगे?
सेवा की भावना तो हृदय से आती है, यह किसी तरह की मजबूरी नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप सेवा करने के लिए मजबूर हैं, बल्कि आप सेवा अपनी इच्छा से करना चाहते हैं। यह भावना तो अंतर से आनी चाहिए और सेवा प्रेम भाव से की जानी चाहिए। इसमें मजबूरी की भावना नहीं होनी चाहिए। हमें यह ना लगे कि हमें सेवा करनी पड़ रही है।
प्रश्न एक सौ इक्यानवे। महाराज जी, क्या आप हमें घर में और अपने सत्संग केंद्रों में की जाने वाली सेवा की अहमियत के बारे में बताएंगे?
आपको किसी की सेवा करने का मौका मिला है, इस बात से अपने अंदर संतोष और खुशी महसूस करना ही सेवा का सबसे बड़ा इनाम है। किसी को खुश करने से ही सबसे बड़ी खुशी मिल सकती है। जब कोई आपको खुशी देता है तब आपको इतनी खुशी नहीं मिलती, लेकिन जब आप किसी और को खुशी देते हैं तो यकीनन इससे आपको बहुत आनंद मिलता है। यही सच्ची सेवा है। किसी संस्था की सेवा, किसी भी व्यक्ति की सेवा, जनता की सेवा, दूसरे शब्दों में लोगों की निस्वार्थ भावना से सहायता करने को ही सेवा कहते हैं। हम सेवा अपने तन से करते हैं, मन से करते हैं और धन से करते हैं। सेवा परमपिता परमात्मा के लिए प्यार और भक्ति की बुनियाद है। सेवा का मतलब किसी जाति का, ग्रुप का नेता बनना या किसी पर हुकूमत चलाना नहीं है। वह तो सेवा नहीं है।
सेवा से हमारे अंदर विनम्रता आनी चाहिए। इससे हमारे अंदर की हौमें खत्म हो जानी चाहिए। जितना ज़्यादा आप खुद को नाचीज महसूस करेंगे, उतना ज़्यादा आपका मन भजन सिमरन और परमात्मा की तरफ जाएगा। इस तरह सेवा से हमेशा फायदा ही होता है। यही कारण है कि ईसाई धर्म में इतनी सेवा की भावना है। यह सबसे बड़ा वरदान है। हजरत ईसा ने जो उपदेश अपने शिष्यों को दिया वह है, एक दूसरे की सेवा करें, एक दूसरे की सहायता करें, ज़रूरतमंदों की मदद करें, उनकी सेवा करें। यही सच्ची सेवा है।
प्रश्न एक सौ बयानवे। महाराज जी, क्या आप हमें सेवा और सेवा करने की अहमियत के बारे में कुछ बताएंगे?
सेवा का मकसद हमारे अंदर नम्रता पैदा करना है। अपने साथियों को समझने में सहायता करना, हमारे अंदर दीनता और नम्रता का भाव लाना है, क्योंकि मालिक ने हम सबको एक जैसा बनाया है। यह हमारी हौमें ही है जो हमें परम पिता परमात्मा से दूर रखती है और हमें उस हौमे को ही दूर करना है। जब हम संगत की, लोगों की सेवा करते हैं तो हमारे अंदर अपने आप नम्रता आ जाती है। सेवा का असली मकसद यही है, दीन बनना, विनम्र बनना, लोगों के साथ मिलजुल कर रहना। जब हम एक दूसरे के साथ मिल बैठकर खाते पीते हैं और कंधे से कंधा मिलाकर काम करते हैं, तब हम एक दूसरे के ज्यादा करीब होते हैं, बजाय उसके जब हम अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं। एक ऐसा वक्त आता है जब हमें एहसास हो जाता है कि हम सब एक हैं और तब हम दीनता के भाव से भर जाते हैं। गुरु का लंगर शुरू करने का, सबके लिए एक ही जगह भोजन तैयार करने का मकसद यही था कि उनके शिष्य उस लंगर में मिल बैठकर खा सकें। जैसा कि आप जानते हैं, हिंदुस्तान में जाति भेद है। कुलीन और निम्न जातियों के बीच, अलग अलग आर्थिक और सामाजिक वर्गों के बीच कितनी दूरियां हैं। लेकिन जब सब लोग इकट्ठे होकर एक जैसा खाना खाते हैं तो कुदरती बात है कि ऐसे में एक दूसरे के लिए अच्छी भावना पैदा हो जाती है। जब वे सब मिलकर एक ही मकसद सामने रखकर काम करते हैं तो उनमें एक दूसरे के लिए प्यार पैदा होता है और हौमें अपने आप दूर हो जाती है। धन की सेवा का मकसद हमारे अंदर धन के प्रति मोह दूर करना है और धन को नेक काम में इस्तेमाल करना है, ताकि यह हमें पापों और ऐबों की तरफ ना धकेल दे। हजरत ईसा ने कहा था कि ऊंट का सुई के छेद में से निकल पाना ज्यादा आसान है, लेकिन परमेश्वर के साम्राज्य में किसी धनी का प्रवेश पाना मुश्किल है। इसका मतलब है कि जिसका धन दौलत के साथ मोह है वह कभी परमपिता परमात्मा के पास वापस नहीं जा सकता, और अधिक धन दौलत आमतौर पर ऐबों और बुरी आदतों की वजह बन जाती है।
प्रश्न एक सौ तिरानवे।
महाराज जी, कल आपने प्रेम और विनम्रता के साथ सेवा करने के बारे में बताया था। प्रेम के बारे में मैं थोड़ा बहुत समझ सकता हूँ, क्योंकि इंसान में प्रेम भाव होता है और इससे मैं सच्चे प्रेम का कुछ कुछ अंदाज लगा सकता हूँ। लेकिन मुझे नहीं लगता कि मेरे अंदर नम्रता का भाव है। कभी मैं महसूस करता हूँ कि मुझ में विनम्रता है और कभी महसूस करता हूँ कि नहीं है। इसलिए मेरा सवाल है कि सच्ची विनम्रता क्या है?
बिना प्यार के सेवा कभी नहीं हो सकती, और अगर आप सेवा करते हैं तो विनम्रता अपने आप आ जाती है। सेवा हमेशा प्यार और नम्रता से की जानी चाहिए। नम्रता प्यार का ही हिस्सा है। जहां प्यार होता है वहां नम्रता अपने आप आ जाती है। नम्रता के बिना प्यार हो ही नहीं सकता। प्यार आपको विनम्र बनाता है, प्यार आपको दीन बनाता है। प्यार करने का मतलब है कि आप वही करना चाहते हैं जो दूसरे को अच्छा लगता है, ना कि वह जो आपको अच्छा लगता है। इसी तरह सेवा भी दूसरे को खुश करने के लिए की जाती है, खुद को खुश करने के लिए नहीं। जब आप दूसरों को खुशी देते हैं तो नतीजा यही होता है कि उस सेवा से आपको बहुत खुशी मिलती है। कुछ पाने के बजाय देने में ज्यादा खुशी है। खुद तोहफा पाने से ज्यादा खुशी कुछ देने में होती है। किसी से मदद लेने के बजाय ज्यादा खुशी मदद करने में होती है। लोगों में यह गलत धारणा है कि किसी से दान में कुछ पाकर या किसी से मदद लेकर उन्हें ज्यादा खुशी मिलेगी। जो सुख आपको किसी की सहायता करके मिल सकता है, किसी को जिंदगी में खुशी देकर मिल सकता है, उसका मुकाबला किसी चीज से नहीं किया जा सकता। आपको अपने अंदर खास संतोष मिलता है कि आप किसी के लिए कुछ अच्छा कर पाए हैं। इसलिए सेवा हमेशा प्यार से की जाती है, वरना वह सेवा है ही नहीं। अपने हाथों से मशीन की तरह काम करने को सेवा नहीं कहते। सेवा करने का मकसद किसी दूसरे को खुशी देना होता है। दूसरे व्यक्ति के लिए कुछ ऐसा करना है जिससे कि वह आपकी सेवा से खुश हो जाए। इसका मतलब है हमारे अंदर उस संस्था के लिए, उस व्यक्ति के लिए जिसके लिए हम कुछ कर रहे हैं, खास प्यार है। ऐसे में नम्रता अपने आप ही आ जाएगी। नम्रता प्रेम का हिस्सा है और प्रेम सेवा का हिस्सा है।
प्रश्न एक सौ चौरानवे। अगर संगत की सेवा करते समय हमें महसूस होता है कि हम अहंकार से इतने भरे हुए हैं कि सेवा करने से अहंकार और बढ़ रहा है या सत्संग करने की सेवा से हौमें बढ़ती जा रही है, तो क्या हमें तब तक सेवा छोड़ देनी चाहिए जब तक हम इसे निस्वार्थ भाव से न कर पाएं?
हमें सेवा छोड़ने के बजाय हौमें छोड़नी चाहिए।
देर सवेर सेवा आपके अंदर दीनता पैदा करने में सहायक होगी। अच्छा होगा कि आप उस हौमे को छोड़ दें जो आपको लगता है कि आपकी उस सेवा के साथ जुड़ी हुई है। हालात से भागकर हम किसी भी समस्या को हल नहीं कर सकते। हमें हालात से निपटना होगा।
प्रश्न एक सौ पचानवे, अगर हम सत्संग के लिए अपना घर साफ करते हैं, क्योंकि सत्संग हमारे घर में होता है, तो क्या यह सेवा है?
अगर आप हिसाब लगाते हैं कि इससे आपको कुछ फायदा होगा तो आपको कुछ भी नहीं मिलता। सेवा में कभी यह हिसाब नहीं लगाया जाता कि हमें इससे क्या फायदा होगा। सेवा स्वाभाविक रूप से होती है। इसे करने की इच्छा अंदर से आती है। हमें उससे मिलने वाले किसी भी फायदे के बारे में नहीं सोचना चाहिए। हमारे अंदर दूसरों के लिए जो प्यार और श्रद्धा होती है, उसके कारण ही हम उनकी सेवा करना चाहते हैं, उनकी सहायता करना चाहते हैं, उनके लिए कुछ करना चाहते हैं। हम यह कभी नहीं सोचते कि हमें इससे क्या फायदा होगा। अगर आपका मन यह हिसाब किताब करता है कि आपको कितना फायदा हुआ है, तो आपको कोई फायदा नहीं होता। प्यार आपको दूसरों के लिए कुछ करने की प्रेरणा देता है। अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो आप हमेशा दूसरे व्यक्ति को खुश करने के लिए कुछ करना चाहते हैं। एक प्रेमी यह कभी नहीं सोचता कि दूसरे को प्रेम करके उसे क्या मिलेगा। प्रेमी कभी हिसाब नहीं लगाता, वह कभी ऐसा नहीं सोचता। वह तो खुश होता है कि उसे प्रेम करने का मौका मिला है। इसलिए हमें खुश होना चाहिए कि हमें संगत की सेवा करने का मौका मिला है और हमें उनसे प्यार है क्योंकि वे मालिक के प्यारे हैं। फल तो मालिक के हाथ में है, लेकिन हमें इसका हिसाब किताब नहीं करना चाहिए।
प्रश्न एक सौ छियानवे, क्या आप हमें निस्वार्थ सेवा के बारे में और उस सेवा भाव को और जागृत करने के बारे में कुछ बताएंगे?
सेवा भाव हमेशा प्यार द्वारा आता है। जिसे आप प्यार करते हैं उसकी आप सेवा करना चाहते हैं, उसे खुश करना चाहते हैं। सेवा अपने आप को बेहतर साबित करने या किसी पर रोब जमाने के लिए नहीं, बल्कि अपने अंदर नम्रता लाने के लिए की जाती है। आप सेवा दूसरे व्यक्ति को खुश करने के लिए करते हैं, किसी दूसरे पर हुक्म चलाने के लिए नहीं। वह सेवा नहीं होती है। इसलिए जिन लोगों से आप प्यार करते हैं, आप हमेशा उनकी सेवा करके उन्हें खुशी देना चाहते हैं। आप उनके इशारों पर नाचना चाहते हैं, ना कि उन्हें अपने इशारों पर नचाना। अगर हम परमात्मा से प्यार करते हैं तो उसकी रचना से भी प्यार करते हैं और हम उसकी रचना की सेवा भी करना चाहते हैं, क्योंकि हम परमात्मा को हर जीव में देखते हैं जिसे उसने पैदा किया है। हम उनके दिल को चोट नहीं पहुंचाना चाहते। हम वही करना चाहते हैं जो परमात्मा को भाता है।
वह सब नहीं करना चाहते जो उसे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि हम अपनी भूलों और गलतियों से उसे नाराज नहीं करना चाहते, और यही सेवा है। हम सेवा का दायरा जितना चाहे बढ़ा सकते हैं, परंतु सेवा प्रेम के बिना नहीं हो सकती।
प्रश्न एक सौ सत्तानवे। महाराज जी, क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे डेरे से दूर पश्चिमी देशों में हम अपने दुनियावी कार्य भी सेवा के रूप में कर सकें? क्या हम अपने दुनियावी कार्यों को भी सेवा का रूप दे सकते हैं?
अगर आप चौबीस घंटे मालिक और सदगुरु को अपने मन में रखते हैं, तब आप जो कुछ भी करते हैं वह सेवा है। आप जो कुछ भी करते हैं उसमें अपनी हौमे को ना आने दें। आप सब कुछ परमपिता परमात्मा के लिए अपना फर्ज समझकर करें। अगर आपके दिल में परमात्मा की याद हर वक्त बनी हुई है तो आप जो कुछ भी करते हैं वह सेवा ही है।
प्रश्न एक सौ अट्ठानवे। महाराज जी, मेरे इलाके का एक सेवादार कभी कभी बहुत हुक्म चलाता है।
अगर किसी ने आध्यात्मिक मार्ग पर तरक्की कर ली है और वह दूसरे सत्संगियों को प्रेरणा और विश्वास देने की कोशिश कर रहा है, तो उसे यह नहीं समझना चाहिए कि वह उनका अफसर है। उसे तो यह समझना चाहिए कि वह उनका सेवक है। उसे सेवा करने का यह मौका सदगुरु ने बख्शा है और उसे उनकी सेवा करने में खुशी होनी चाहिए, ना कि उसे उनके ऊपर हुक्म चलाना चाहिए या अपने आप को उनसे बड़ा समझना चाहिए। उसे दीन और विनम्र होना चाहिए। केवल तभी वह अपनी सेवा भली भांति कर सकता है। केवल तभी वह अपना फर्ज निभा सकता है। अगर वह यह सोचना शुरू कर देता है कि वह उनका अफसर है, वह दूसरों से बड़ा है, तब हौमे आ जाती है और वह सेवा करने का मौका खो बैठता है।
प्रश्न एक सौ निन्यानवे। महाराज जी, अगर भजन सिमरन सबसे ऊंची सेवा है तो क्या कोई और ऐसी बाहरी सेवा है जो आंतरिक प्रगति के लिए ज़रूरी है? अगर ऐसा है तो हमें यह बाहरी सेवा किस हद तक करनी चाहिए?
बाहरी सेवा यकीनन हर तरीके से हमारी सहायता करती है। यह हमारे अंदर से अहंकार को मिटाती है। दरअसल हमारे अंदर अपने ओहदों, अपनी धन दौलत, अपनी मान बढ़ाई और कामयाबियों का बहुत गुमान रहता है। इन सब से हमारे मन में बहुत अहंकार आ जाता है, लेकिन सेवा इसे दूर करने में सहायता करती है। हम अपने आप को आम आदमी समझने लगते हैं। सेवा का फायदा जरूर होता है।
हमें कितनी सेवा करनी चाहिए?
यह इस बात पर निर्भर करता है कि सेवा करने वाला कौन है और उसे सेवा करने का कितना मौका मिला है। हमें सेवा करने का मौका और काबिलियत उसकी दया मेहर से ही प्राप्त होते हैं। हर एक को यह मौका नहीं मिलता। हो सकता है कि बहुत से लोग सेवा करना भी चाहते हों, सेवा करने के लिए बेताब हों, लेकिन उन्हें कभी मौका ही नहीं मिलता।
उनके हालात, उनका माहौल, उनकी घरेलू जिम्मेदारियां उन्हें सेवा का मौका ही नहीं देते। मैं तो कहूँगा कि उसकी दया मेहर से ही हमें यह मौका मिलता है। इसलिए हमें उन लोगों का भी शुक्रगुजार होना चाहिए जो हमें अपनी सेवा करने का मौका देते हैं। किस्म किस्म की सेवा।
प्रश्न दो सौ। महाराज जी, आपने संतमत की किसी पुस्तक में, मेरा ख्याल है कि दिव्य प्रकाश में, कुछ इस तरह से लिखा है कि भजन सिमरन या सेवा के जरिए ही सचखंड पहुंचा जा सकता है।
नहीं, सेवा चार प्रकार की है, बल्कि असल सेवा एक ही प्रकार की है। बाकी तीन सेवाएं, तन की सेवा, मन की सेवा और धन की सेवा, उस एक सेवा को निभाने का जरिया है। ये सब सेवाएं इसलिए की जाती हैं ताकि हम अपनी चेतना को शब्द के साथ जोड़ सकें। हम तन की सेवा अपनी हौमे को मिटाने के लिए, अपने अंदर दीनता लाने के लिए, स्वयं को आम इंसान जैसा समझने के लिए और अपने मन को अमीरी गरीबी, जाति भेद और काले गोरे के भेदभाव से मुक्त करने के लिए करते हैं। हम सबके साथ मिलजुल कर सेवा करते हैं, इसलिए चाहे मैं मालिक हूं या कर्मचारी, सेवा में हम सब एक जैसे हैं। दूसरी सेवा धन की सेवा है। एक हद के बाद धन बुराई का कारण बन जाता है। धन का मोह हमें दुनिया में वापस खींच लाता है और इंद्रियों के भोगों की ओर ले जाता है। इसका गलत इस्तेमाल हमें इंद्रियों के भोगों और दुनियावी ऐशो आराम की तरफ ले जाता है। इसलिए हम अपने धन का इस्तेमाल दूसरों की भलाई के लिए करते हैं ताकि हमारा इससे मोह खत्म हो सके। इसके बाद तीसरी सेवा मन की सेवा है, जो इंद्रियों की ओर दौड़ रहा है और पूरी रचना में फैला हुआ है। हम अपने मन को सिमरन के जरिए वापस तीसरे तिल पर लाने की कोशिश करते हैं। ये सभी सेवाएं उस एक सेवा को करने के लिए की जाती हैं जो कि सबसे ऊंची सेवा है, यानी भजन सिमरन के जरिए अपनी चेतना को शब्द के साथ जोड़ना। हर संत महात्मा ने सेवा शब्द का इस्तेमाल किया है, जिससे उनका मतलब भजन सिमरन से ही है। बाकी सेवाएं सिर्फ अपने हृदय रूपी बर्तन को साफ करने के लिए की जाती हैं ताकि हम इसे अंतर में अमृत से भर सकें। अगर हमारा बर्तन ही गंदा है तो यह भरे जाने के लायक नहीं है। अगर हमारे अंदर दीनता नहीं है, अगर हमारे अंदर धन दौलत का मोह है, अगर हमारा ध्यान सारी रचना में फैला हुआ है, तो हम अपने अंतर में उस अमृत की लज्जत नहीं ले सकते। हजरत ईसा ने इसे जीवनदायी जल कहा है, जो हमें अमर जीवन देता है। जब हम इन तीनों सेवाओं में कामयाब हो जाते हैं, तभी हमें अंतर में उस अमृत की लज्जत का सौभाग्य प्राप्त होता है। तब हमारा बर्तन भर जाता है।